नमस्कार स्वागत आपका एजुकेशन इंडिया में और बात करने वाले हैं अभी महाराश्ट्र सरकार की मत्यपरदेश की राह पर महाराश्ट्र ऐसा क्यों कह रहे हैं ऐसा इसे लिए कह रहे हैं क्योंकि राजनितिक गलियारों में इन दिनों सियासरत का नया खेल रचा जा पर कुछ और बैक एंड पर कुछ और ऐसा देखने को मिल रहा है महाराश्ट्र में ऐसा हम नहीं राजनितिक विसेशग्य कह रहे हैं लेकिन इसके बाद कुछ लोग हरकत में आये जिनके ओपर ये बयान दिये जा रहे थे वो कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है और महाविकास अगाड़ी यानि कि MVA गटमंदन नहीं तूटने वाला है सारी बाते करेंगे वीडियो को देखते रहे पूरा अगर आप भी राजनितिक खबरों को जानना चाहते हैं साथी अगर आप आगे भी ऐसे वीडियो च्पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और ब आपको बताते हैं क्या चल रहा है इन दिनों राजनितिक गल्यारों में तो चलिए बड़ावट से जानते हैं इन सारी खबरों को विस्तार से तो इन दिनों जहां एक और महामारी पूरी तरीके से अपना कहर बर पा रही है तो वहीं दूसरी और महाराश्र में भी सियासी खेल अब जोरों पर है और सियासी उठा पटक चल रही है इनी को देखते हुए सरद पवार सुप्रीमो सरद पवार एंसीपी के सुप्रीमो सरद पवार राजेपाल भगत सिंग कोस्यारी से मिलते हैं उसके बाद मतोसरी आवास में एक गुप्त बैठक होती है फड़न वी आगे आने वाले राजनितिक खेल और आगे आने वाले राजनितिक उठा पटकी और इस सरा कर रही है जोंकि मत्पर्देश में हालि में कांग्रेश की सरकार गिरी है और बाज़बाने सरकार बनाई है अब महाराष्ट भी उसी की रहा पर चल सकता है कुछ लोगों का ये कहना है इसके जवाब में सिवसेना के नेता संजे राउत ने ट्विट किया ट्विट करते हुए उन्हें लिखा कि जिनके पेट में दर्ध है वो सरकार को अस्तर कह रहे हैं बलकि सरकार तो इस तरह है और इसे कोई भी गिरा नहीं सकता है आपको बता दे आज साम को फड़न विस्ट की प्रेस कॉन्फरेंस भी आयोजित होने वाली है और ये साब तोर परिसारे कर रही है कि महाराष्ट में कुछ और ही पक रहा है सियासी गलियारों में कुछ और ही खेल चल रहे और ये खेल किसी भी पार्टी की तरफ से हो लेकिन फाइदा उसे होगा जो मुख्यमंत्री बन जाएगा क्योंकि इसे उसेना ने भी तो बाजबा को मुख्यमंत्री पद के लिए ही तो छोड़ा था और आखिरन सीपी भी तो अपनी ओड़ से जादा से जादा मंत्री और मुख्यमंत्री के दोर पर देखना चाहती होगी और उसके बाद अभी सब ऐसा ही देखने को मिल रहा है मंत्री की दोर में हर को यक्ति नजर आता है जैसा मद्यपर्देश में चल रहा है मद्यपर्देश में आने वाले हैं उप्चुनाव अब चुनाव में अब किसे बनाएंगे उमिद्वार ये सबसे बड़ा सवाल है तो वैसे महाराश्री में भी तो लोग है और राजनेता चाहते ही है कि मंतरी बने आपको याद होगा एक मैंने जब देखा कि एक व्यक्ति को बोला गया एक मंतरी को बोला गया जिस समय से उसेना का मंतरी मंडल विस्टार हुआ था उस वक्त की बात है तो उसने कहा है कि मंतरी का बेटा मंतरी ही बनेगा तो ऐसी बात है जब नेता करने लग जाए और मंतरी की रेस में सबसे आगे दोड़ने लग जाए तो साब नजर आता है कि ये राजने तसरफ मंत्री बनने के लिए खड़े होते हैं मंत्री बनने के लिए ये अपनी पार्टी को भी दोखा दे सकते हैं तो NCP किस खेत की मूली है NCP के नहता भी तो बाजबा में सामिल हो सकते हैं लेकिन फिलहाल सिवसेना और NCP की वापस मेटिंग होती है इसमें दावा किया जाता है और एक तूसरे को भरोशा दिलाया जाता है कि सरकार अभी इसतर है कि सरकार अभी गिर नहीं सकती सरकार एक जुट है महाविकास अगाड सरकार एक दम इस तरहे ऐसे दावे किये जा रहे लेकिन पड़दे के पीछे क्या चल रहे राजनितिक विशेसग्य मान रहे हैं कि दो पार्टियों के बीच में तूट होगी और दो पार्टियों के बीच में अनबन के कारण दूसरी पार्टि फाइदा उठा जाएगी और कोई भी पार्टि मिल जाए तीनों में से तो उनकी सरकार बन सकती है एसे में कांग्रेस तो बाजपा की सिर्पर्ति जोन दूसरी और शिटर्वा जैसा कि आपको पता ही कि बार्ट में शिटर्वसेना पहले जो महारास्टी में थी वो बाजपा के साथ ही थी और ऐसे में एक और व्यक्ति का मिलना साथ सवर्थ पवार के साथ उनका भी साथ जाना ये सबसे बड़ा सवाल कर देता है क्योंकि ये व्यक्ति चान किये अभी की राजनिति के चान किये अमिसाव निरंदर मोदी के बहुत नजदे की है और ऐसा अगर देखने को मिले तो महारास्टी सरकार और इस्तर सरकार कही जा सकती है इसमें कोई संदे नहीं है तो इस परकास से कुछ राजदितिक को बड़ी खबरे आ रही थी वीडियो अगर अच्छा लगाओ तो लाइक क सेर करें साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाए फिर मेरते नए वीडियो के साथ तब तक के लिए तन्यवाद जेहिंद जेवारत